Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूं अंतिका मिश्रा एंड स्वागत करती हूं आपका Caring remedies पर। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो Growing Age Pain होता है बच्चों के पैरों में, जिसको कि कई सारे पेरेंट्स नहीं समझ पाते हैं और वो अपने बच्चों के पैरों के दर्द को लेकर काफ़ी परेशान होते हैं। तो आज हम लोग इसी टॉपिक पर बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो ये Growing Age Pain होता है वो होता है तीन साल से बारह साल या तेरह साल के बच्चों की उम्र में होता है। एंड कई बच्चों में ऐसा होता है कि ये नहीं होता है एंड बहुत सारे बच्चों में ये होता है। ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चे के पैरों में दर्द रहे, लेकिन किसी किसी में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। एंड जिन बच्चों में ये पैरों का दर्द रहता है, Growing Age Pain रहता है, वो बच्चे बहुत ज़्यादा दर्द से परेशान रहते हैं। एंड कई बार रात के टाइम पर या फिर शाम के टाइम पर जब बच्चा रिलैक्स होता है, नॉर्मल होता है, तो उस टाइम पर ये दर्द शुरू हो जाता है। कभी-कभी बच्चा जब सो रहा होता है तो अचानक से उठ करके ये शिकायत करता है कि मेरे पैर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। मेरी बेटी के पैर में भी ये पेन था, जिसकी वजह से मैंने डॉक्टर से इस चीज़ को कंसल्ट किया है, तो मुझे पता चला है कि ये नॉर्मल है, ऐसा कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। मेरी बेटी के पैरों में जब भी पेन होता है तो मैं उसकी मसाज करती हूँ, जिससे कि उसका जो पैरों का दर्द है वो बिल्कुल ही ठीक हो जाता है। एक घंटे के अंदर, आधा घंटे के अंदर बिल्कुल ठीक हो जाता है वो दर्द। क्योंकि जो बच्चे की, जब बच्चा बड़ा होता है तो धीरे-धीरे जब उसका ग्रोइंग एज होता है तो बच्चे के जो मसल्स होते हैं वो भी ग्रो करते हैं और जिसकी वजह से उनमें खिंचाव होने की वजह से, स्ट्रेचिंग होने की वजह से बच्चे के पैरों में दर्द होने लगता है। अगर बच्चे के पैरों में Growing Age Pain है तो ये अक्सर होता है। बच्चा कई बार ये शिकायत करेगा कि मेरा पैर मम्मी बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और बच्चा कभी-कभी रोने भी लगता है इस चीज़ को लेकर के। तो उस टाइम पर आप अपने बच्चे के पैरों की मसाज कर सकते हैं। आप थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ले लीजिए, सरसों का तेल ले लीजिए, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और थोड़ी सी अजवाइन को ऐड करके और थोड़ी सी मेथी को ऐड करके अच्छे से गर्म करके पका करके रख लीजिए छान के। उसके बाद में जब भी आपके बच्चे के पैरों में पेन हो रहा है, दर्द हो रहा है, तो उस टाइम पर आप इसी ऑयल से बच्चे की मसाज कर दीजिए, जिससे कि बच्चे का जो दर्द है वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। इसके अलावा जब कभी-कभी बच्चा रात को सोते-सोते बहुत ज़्यादा बोलता है कि मेरे पैर दर्द हो रहे हैं, तो उस टाइम पर कभी-कभी आप मसाज करने के नहीं आप स्थिति में होते हैं, कभी आप बहुत ज़्यादा थके रहते हैं या आपकी खुद तबीयत नहीं ठीक रहती है, तो उस टाइम पर आप बच्चे की मसाज नहीं कर पाते हैं, तो आप क्या करेंगे, तो मैं उसके लिए भी आपको एक टिप बता देती हूँ, जिसको कि मैं भी कभी-कभी फॉलो करती हूँ। जब मेरी बेटी के पैरों में रात में अचानक से बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है और मैं बहुत देर तक मसाज नहीं कर पाती हूँ या पैर नहीं दबा पाती हूँ बच्चे का, तो उस टाइम पर मैं कोई कपड़ा ले लेती हूँ और कपड़ा लेकर के बच्चे के पैर में बांध देती हूँ, जिसकी वजह से जो बच्चे का पैरों का दर्द होता है वो कुछ देर के बाद अपने आप ठीक हो जाता है। इसके अलावा जो तीसरा टिप मेरा है आपके लिए वो ये है कि आप बच्चे की बॉडी में किसी चीज़ की अगर कमी हो रही है, जैसे प्रोटीन की कमी हो रही है या फिर आपके बच्चे की बॉडी में कैल्शियम की कमी हो रही है, तो उसको पूरा कर सकें। जैसे कि अंडा हो गया, सोयाबीन हो गया, इसके अलावा आपका दूध हो गया, दही हो गया, पनीर हो गया, जो डेयरी प्रोडक्ट हैं ये सारी चीज़ें हो गई। और इसके साथ ही साथ अगर आप बच्चे को फ्रूट्स नहीं देते हैं तो आप बच्चे को फ्रूट्स ज़रूर खिलाइए।
बच्चे को कम से कम डेली एक सीजनल फ्रूट ज़रूर मिलना चाहिए। इससे भी बच्चे को जो बॉडी में कमी वगैरह रहती है, किसी भी चीज़ की अगर कमी होती है तो वो आराम से पूरी हो जाती है और बच्चा पूरी तरह से स्वस्थ रहता है। इसके अलावा आप बच्चे को हल्दी वाला दूध ज़रूर पिलाइए रात को सोते टाइम पे, क्योंकि जो हल्दी वाला दूध होता है वो जो पेन होता है बच्चों के पैर में उसको दूर कर देता है। एंड बॉडी में कहीं पर भी अगर आपको पेन होता है तो बड़े लोग भी हल्दी वाला दूध ले सकते हैं और इससे बहुत अच्छी नींद भी बच्चे को आ जाएगी और बच्चे के पैरों में दर्द भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ ऐसे टिप्स जो कि आप अपने बच्चे के पैरों के दर्द को दूर करने के लिए फॉलो कर सकते हैं। एंड इसके अलावा आप एक चीज़ ज़रूर याद रखिए कि बच्चे को आप कोई भी अपनी तरफ से मेडिसिन मत दीजिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बच्चे का पैर दर्द हो रहा है या फिर कुछ इस तरह का रहता है तो अक्सर पेरेंट्स ये गलती करते हैं कि क्रोसिन होता है तो बच्चे को क्रोसिन दे देते हैं, जो बेबी क्रोसिन आता है वो पिला देते हैं, या इसके अलावा बच्चे को पैरासीटामोल दे देते हैं या कुछ लोग डिस्प्रिन दे देते हैं। तो इस तरीके की गलतियां बिल्कुल भी मत करिए, क्योंकि अपनी तरफ से आप बच्चे को कोई भी मेडिसिन मत दीजिए। अगर आप चाहते हैं तो आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट कर सकते हैं, आपका डॉक्टर आपके बच्चे के लिए कोई ना कोई मेडिसिन ज़रूर प्रिस्क्राइब कर देगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।